हाई गाईज दिस इस सुभाश और वेलकम बैक तो स्टी सुलूशन्स तोड़े आम हीर वीडियो दिस मिनिमम्म कवर फॉर आर से सी मैंबर्स दोस्तों यह एक बहुती बेसिक सी वीडियो है आई होप आपको समझ आएगी और आप इसको याद रखने के कोशिश करना है कि यह बहुत बेसिक चीज है और यह हमें पता होनी चाहिए ठीक है तो लेस्टार्ट सबसे पहले हम बात करेंगे कि कम से कम कवर हमें जड़ेन प्र्श्र clinical STRUCTURES में कितना प्र रफांज करना होगा ज़्यादा से जाद की बात नहीं करेंगे की ज़्यादा जया आपको कि अपनी कितना प्रवाइट कर सकते हो तकिarett क्याप कोई-विर चैटन कर पहो ठीक है और अगर हम बात करें कि यह कवर जो है कैसे इस particular project के लिए या इस particular structure के लिए आपको कितना cover लेना है अगर हम footing की बात करें या column की बात करें या beam की या slab की किसी की बात करें उसके लिए लग-लग cover होते हैं ठीक है अब जो हम एक standard रहता है तो उसको मैं आपको बता देता हूँ कि कम से कम आपको कितना cover लेना है अगर आप कोई construction कर रहे हो तो ठीक है तो सबसे पहले बात करते हैं footing की footing के लिए कम से कम cover आपको 50 mm लेना ही है अब दूसरा है हमारा column और column के लिए minimum cover है 40 mm जब भी आप column बना रहे हो तो कम से कम आपको 40 mm का cover देना ही देना है ताकि आपका structure जो है वो safe रहे और जो reinforcement bars है आपकी वो frozen से बची रहें क्योंकि हम cover क्यों provide करते हैं ताकि हमारी जो reinforcement की bars हैं वो safe रहें और उनमें frozen ना लगे ठीक है, junk लगाएगा तो वो खतम हो जाएंगी इसलिए हम cover provide करते हैं तो जब column बनाओगे तो कम से कम 40 mm का cover आपको देना ही देना है ठीक है, अब beams beams में आपको कम से कम 25 mm का cover provide करना ही करना है इससे आप ज़्यादा provide कर सकते हो जो आपके पास design की values हैं तो वो provide करेंगे बट कम से कम 25 होना चाहिए ठीक है, सबसे last है slab slab तो आप जानते ही हो slab में कम से कम 20 mm का cover होना ही चाहिए 20 mm का नहीं है तो वो सही नहीं है ठीक है, कम से कम 20 mm का cover होना चाहिए तो दोस्तो ये थी है आज की हमारी वीडियो minimum cover के बारे में जो आप different RCC structures में provide कर सकते हो ठीक है, I hope आपको वीडियो अशी लगी होगी अगर आपको इस तरह की वीडियो पसंद है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो सब्सक्राइब करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है बस रेड कलर का button दबाना है और आप हमारे साथ जुट जाएंगे ठीक है, थैंक यू, थैंक यू very much for watching this video